दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको ये पता चलेगा कि अगर आप किसी को injection नस में लगाते हैं और वो गलत तरीके से लग जाता है, यानी आपका ब्लड नहीं आ रहा है तो उसको अंदर ही, यानी बेंच के अंदर ही उसको कैसे सुधारेंगे। अगर ब्लड नहीं आ रहा तो उसको थोड़ा सा पीछे खींचेंगे, फिर अगर नहीं आ रहा तो थोड़ा सा फिर उसको पीछे खींचेंगे और फिर पीछे खींच के देखेंगे अगर ब्लड नहीं आ रहा है तो थोड़ा सा और खींचेंगे, पहले अंदर उसको ले जाएंगे, फिर खींचेंगे, नहीं आ रहा तो फिर थोड़ा सा बाहर खींचिए आप। इस तरीके से अगर आप खींचेंगे तो देखिए आपका इधर ब्लड आ गया है, ठीक है। और फिर आप इसको धीरे धीरे इंजेक्ट करेंगे, ठीक है। धीरे धीरे आपको इंजेक्ट करना है। अगर देख लेना है उसको पेशेंट को कोई दिक्कत नहीं हो रही है तो धीरे धीरे आप दवाई को इंजेक्ट करेंगे। और इसमें आप ये भी देखना है कि अगर इसमें आपका एयर है, देख लीजिएगा नीडल में थोड़ा सा यानी एम्पुल में थोड़ा सा एयर है तो इसको अंदर आप जाने नहीं देंगे, ठीक है। इसको बाहर ही रोक लेंगे। आपका भले ही दवाई थोड़ा कम जाए लेकिन ये एयर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। फिर इसके बाद में आपको इस स्प्रिट कॉटन से उसको मोड़ देना है। जय हिंद।